रगवांस वावु जी का वीडियो पहला बर्खी जो है वो मनाया जा रहा है रगवांस वावु के जिंदा रहते हुए किस तरह से आर्जेटी के लोगों ने वेज़त किया सब लोगों को मालूम है नमस्कार मैं हो देवांसू आप देख रहें न्यूस फोर नेशन आर्जेटी के उपाध्यक्ष रहे रगवांस परसाद ने अपने आखरी वक्त में एक चिठ्थी सीम नितीश कुमार के नाम लिखा था उस चिठ्थी के जरिये कई मुद्दे रगवांस परसाद ने उठाये थे और आज बिहार की नेता परतिपक्ष तेस्पी आदब ने उस चिठ्थी के हवाले से कहा है कि रगवांस परसाद ने जो जो मुद्दे और जो जो मांग चिठ्थी के माधियम से सीम नितीश कुमा से उठाए थी उन मांगों को पूरा जल से जल होना चाहिए कि रगवन्स परसाद के मांग को वो जल से जल पूरा करेंगे तेस्पी आदब के बाद जेडियो संसाधिय बोर्ट के अध्याक्ष उपेंद कुस्वाहा ने बड़ा तंज कसा है उन्होंने कहा है कि जिनको रगव परसाद को लेकर जो चिठी को लेकर क्या कुछ कहा उसके बाद काउंटर करते हुए उपेंद कुस्वाहा क्या कर रहे हैं दोनों बयान एक साथ बाबु जी का भी जो पहला बड़की जो है वो मनाया जा रहे है लगवन्स बाबु तो हम लोगों के नेता रहे हैं पिता जी प्रकाष जी जो बेटे है तक हमारी मांघ रहेंगी रद्व कारा है में अपक्त आपको याद होगा कि रगवन्स पाबु ने चिठीम म relevant के थी जो सरकार के कुछ काम जो है सरक का या कुछ दौर का उसकानिर मांद जो है सरकार जो एक करवा ओक शाल हो गया है और अन्व गर लिखी थी कि इस काम को पूरा करवाई एए एक साल होगे अब तक उष काम नहीं गए ईक तो हम लोग चाहेंगे कि उस चिठीक में प्यार क्थी राज के सरकार्ड उसको पूरा करे नितिश में पूरा करे दूसरी हमारी मांग रहेगी कि रगवन्स बाबू जी और स्वर्गिय रामविलाश पास्वान जी का जो है राजकियों समारों में उनको इंक्लूड किया जाए रगवन्स बाबू के जिंदा रहते हुए किस तरह से आरज़ेटी के लोगों ने वेज़ेत किया सब लोगों को मालू है ठीक है उनकी मुर्ती लगे न लगे एक अलग विसे है और उस पर कोई और दूसरा डिमांड करे तो बात समझ में आती है लेकिन जिनको कहीं से नेतिक हक ही नहीं है डिमांड करने का तो अपनी राजनीत के लिए डिमांड लो करते हैं तो राजनीत के लिए और किसी पार्टी की राजनीत के लिए ऐसा डिमांड नहीं होना चाहिए एक्चुल में डिजर्व करते हैं तो उसके आधार पे अगर कहीं से कोई डिमांड होता है तो निश्य दूरुप से ठीक है और तेस्ती आदम ने कहा है कि ये दो सीटे हम जीत गए तो सरकारत देल देंगे दो सीटे जीतेंगे ही नहीं कहीं से कोई सवाल ही नहीं उठता है दोनों सीट जनता देल उनाइटेड जीतेगा बिग मार्जिन्स जीतेगा अभी ख्वाब लोग देख रहे हैं तो देखते रहे हैं